हुमेर रिप्रड़क्शन पढ़ रहे थे आज का जो हमारा टॉपिक है वह है फीमेल रिप्रड़क्टिव ग्लेंड हमें पता है कि फीमेल के अंदर तीन रिप्रड़क्टिव ग्लेंड होते हैं पहला बर्थोलीन ग्लेंड होता है दूसरा स्कीन ग्लेंड या इसी को ग्लें इन्हीं तीनों ग्लाइंड के बारे में हम डीटेल में स्टडी करेंगे ठीक है आज का हमारे टॉपिक है मैमेरी ग्लाइंड या फीमेल कि रिप्रोड़क्टिव कि पहले बच्चा तीनों का नाम लिख लेते हैं ठीक है तो हमें पताए कि फिमेल के केस में तीन रिप्रोड़क्टिव ग्लाइंड होते हैं पहला बर्थोलीन ग्लाइंड दूसरा skin gland या इसी को gland of skin भी बोलते हैं एक नाम भी हम लिख लेते हैं skin gland और last बच्चा memory gland ठीक है तो female के case में बच्चा यही तीन gland present होते हैं कौन-कौन से birtholine gland, skin gland और memory gland ठीक है पहला हम birtholine gland को start करते हैं ठीक है तो पहला इसमें हमारा रहेगा birtholine gland ठीक है अब बच्चा यह जो birtholine gland होता है यह one pair structure होता है ठीक है तो पहला इसमें हमारा simple सा point है क्या कि यह one pair structure होता है one pair structure का मतलब number में यह कितने होंगे दू होंगे ठीक है अच्छा अगर दू होते हैं तो हर एक birtholine gland vaginal opening के एक birtholine gland इस साइड होता है और vaginal opening के एक birtholine gland इस साइड होता है ठीक है यानि one on one on each side और vaginal opening यानि इस चिसको बच्चा हम इस्ट्रक्चर बना के समझ सकने कैसे जिससे suppose किज़े बच्चा यह vestibule है ठीक यह vestibule है इस vestibule के अंदर दो opening मिलता है ठीक है हमें पता है कि एक urethral opening मिलता है और एक vaginal ऊपर की तरफ बच्चा यूरेthral opening मिलता है और नीचे की तरफ vaginal opening मिलता है यानि यह वाला कहलाएगा vaginal opening और इसके ऊपर आला बच्चा कहलाएगा यूरेthral opening यह हम पढ़ चुके है ठीक बच्चा अब होता क्या बच्चा यह चो वर्थोलीन ग्लेंड होता है यह यह तो 1 pair structure यानि 2 होगा नंबर में ठीक ठीक बच्चा ओपनिंग के एक इस साइड वर्थोलीन ग्लेंड होता है और दूसरा इस साइड होता है ठीक है इस ट्रक्चर में हम दिखा सकते हैं कि इस वेजाइनल ओपनिंग के एक इस साइड वर्थोलीन ग्लेंड मिलेगा और एक इस साइड वर्थोलीन ग्लेंड मिलेगा तो वही से वीकॉइड से अज़ा होता है कैसा हम इब बैकॉइड एश्याली दूड करें के अज़र होता है उसे कंप करता है क्स्परम की इंट्री आनल राम से हो सके स्पर्म वेजाइना के एसीडिक के वज़े से डाइनर कर सके उसका काम क्या होते है बच्छा इट लुब्रिकेट वेजाइना एंड रिद्यूस एसीडिक नेचर पी का इन रिद्यूस ये लुब्रिकेट वेजाइना का जो एसीडिक नेचर उसे कम कर रहा है तो ये before sexual intercourse कर रहा है आप sexual intercourse बोलो या quietus word बोलो बात एकी है ठीक है उसके बात बच्चा ये बर्थोलिन gland खतम हो गया ठीक है अब बच्चा दूसरे नमपर पर जो हम gland पढ़ेंगे उस gland का नाम होता है skin gland या बच्चा इसी gland को बोलते है gland of skin gland of skin ठीक है अच्चा ये जो gland होती है skin gland या gland of skin ये इस urethral opening के आसपास होती है इसी रिए इस gland का दूसरा नाम होता है बच्चा para urethral gland para urethral gland ठीक है अब बच्चा होता कहा है ये कहाँ पर प्रजेंट होती है देख लेते हैं पहले structure में बच्चा ये जो urethral opening होता है इसके आसपास कई सारे छोटे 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 gland of skin या para urethral gland होते है ठीक है यानि ये कहलाएंगे skin gland या gland of skin ठीक है कहाँ पर present इस urethral opening के आसपास present है और कई सारे है urethral opening के पास present होते है इसलिए इसका दूसरा नाम होता है, पैरा-eurithral gland तो इसमें हम points लिखते हैं क्या है. कई सारे present होते हैं, तो हम लिख सकते हैं, several glands present around urethral opening. मस समझे हैं बच्चा, कई सारे glands जो की presents होते हैं, कहाँ पे इस urethral opening के पास. इनका भी काम क्या होता है ये reduce करते हैं, acidity of vagina. या वजाईना का जो acidic nature होता है उसे reduce करते हैं साथ में साथ यह जो वेस्टिब्यूल है इस पूरे वेस्टिब्यूल का भी acidic nature को कम करते हैं तो यह दो चीजों के अंदर acidic nature को कम करें कहां का एक तो पूरे वेस्टिब्यूल में दुसरा इस वेजाइनल ओपनिंग का या वेजाइना के अंदर ठीक है थम लिख सकने क्या इट रिड्ड्यूसेज एसीडिक नेचर अफ वेस्टिब्यूल एंड वेजाइना ये भी बचा बिफोर सेक्शुल इंटर कोर्स पर ही करता है बच्चा चाहे बर्थुलीन हो चाहे स्किन ग्लैंड हो दोनों का सिंपल सा काम है कि ये एसिडिक नेचर को कम करते हैं कब कम करते हैं सेक्शुल इंटर कोर्स से पहले ऐसा इसलिए करते हैं बच्चा ताकि जब सेक्शुल इंटर कोर्स होगा सीमेन यानि स्पर्म अंदर जाएगा वजाएना सर्विक्स यूटेरस इसी तो पात्वे से जाएगा तो इस्पर्म की देथ नहों इस एसिडिक नेचर के वएसे ठीक है अच्छा बया अब हमारा बच्चा बर्थूलीन ग्लेंड और स्टीन ग्लेंड यहां पर कंप्लीट होत हो गया अब लाश बच्चा हमें मेमरी ग्लेंड के बारे में पढ़ना है ठीक है